हलो एबरिवन, गुड मॉर्णिंग इंडिया, स्वागत है अब सभी का जेनिक जी स्टडी चैनल की दिहास के पन्नों में आज के तारीक में आज है 27 अक्टूबर और आज हम जानने वाले हैं कि पूरे विश्व में कौन-कौन सी घटना है घटी साथ ही साथ हम ये भी जानने वाले हैं कि आज कौन-कौन साथ डे मनाया जाता है तो चलिए सुरू करते हैं 18 वी सदाब्दी से सबसे पहले हम विजिट करेंगे यूएस के तरफ जहाँ पे 1795 में यानि कि 1795 में आज ही के दिन यूएस और स्पेन के बीच मैट्रीड समझाता हुआ था मैट्रीड में एक ट्रीटी साइन हुई थी जिसके तहते स्पेन और यूएस के बॉन्डरी का निर्धारन हुआ था बॉन्डरी का डिक्सीजन हुआ था ओके आज ही के दिन 1904 में पहला अंडरग्राउंड सब्वे निवी और्क में खोला गया था जो बाद में उसका नाम IRT ब्रॉडवे नाम से जाना गया जो की 7th Avenue नू लाइन के साथ कोलाबरेट करके मेंशन किया गया था आज ही के दिन 1924 में उजबेकिस्तान को USSR ने सोबियत उनियन में एक अलग जगह दी थी आज ही के दिन 1958 में इसकंदर मिरजा जो की पाकिस्तान के पहले राष्टपती थे उनको पाकिस्तान की आर्मी के हेट जो जेनरल कमांडर थे अयूप खान उन्होंने पोस्ट से हटा दिया था तक्था पलेट कर दिया था और खुद को राष्टपती गुचित किया था आज ही के दिन 1961 में नासा ने पहला सैट्रून सैट्रन जो आप उसका यान था स्पेस्चिप था वो रॉकेट को लॉंच किया था जिसका नाम दिया गया था सैट्रन वन के नाम से जाना या जायरे के नाम से उसको एक नेम मिला अलग से नाम करण हुआ उसका जायरे के नाम से आज ही के दिन 1991 में तुरकमेनिस्तान को इंडिपेंडेंस प्राप्थ हुआ था USSR से यानी कि सोवियत संग उनियन ऑफ रसिया से आज ही के दिन 2014 में बृतेन ने अपना एक आफगानि में ISI का चीफ अबू बकर अल जो था अबू अल बकर जो था बगदादी जिसका नाम था उसने एक सूट को यानि कि जो सुसाइट बॉंबर सूट था उसको डिफ्यूज करने के चकर में तीन बच्चों के साथ मारा गया था ये था पीशो की तिहां सी घटना है अब हम बात क 27 अक्टूबर को World Day for Occupational Therapy के नाम से भी मनाया जाता है ये था विशो की तिहांस की मतपूर्ण घटना है साथी साथ पूरे विशो में आज कौन से दिवस मनाया जाते हैं इन सब के बारे में हमने जान लिया अब है आप से question पूछने का time तो चलिए हमें आप बताएंगे कि Islamic संगठन जो ISI था उसका संस्थापना यानि किस्थापना कब हुआ था, establishment कब हुआ था और उसके प्रमुक कौन थे ठीक है आज ही के दिन, आज से related हम पूछेंगे आप से की accession, कास्मीर का accession भारत के साथ होने के बाद पहली बार, पहली बार Indian Army ने जम्मू कास्मीर की सीम में कब उतरा था या कब आया था, ओके, इस question का answer आपको comment box में comment करके देना है, ओके guys मिलते हैं हम लोग next episode में, bye bye buddies, thank you, keep learning